आप देख रहे हैं महा इंडिया नियूज खबर वही जो हो सही प्रेस बेल आइकॉन टु सब्क्राइब महा इंडिया नियूज वंचित बहुजन आगाडी कुरला के उमीदवार अब्दुर्रह्मान अंजारिया को किया नजर बन अंजारिया ने कहा साधवी प्रग्या को लोकसुबा का डिकिट देने से हम नाराज हैं जिसका विरोध करने के लिए प्रधान मंतरी को BKC में हम काले जंडे दिखाएंगे और ये बात दो-तीन दिन पहले सोशल मीडिया पर वाइरल हो गई है जिसके चलते पुलीस हरकत में आई और उन्होंने एम और वंचित बहुजन आगाडी के कार्यकरताओं को डीटेंट करना शुरू किया आईए बात करते हैं अब्दुर्रह्मान अंजारिया से के उन्होंने क्या कहा जिसके लिए ये पूरा धराने की राजनीती चल रही है बाड़ा साथ के सहिनिक और अवैसी साथ के सहिनिक किसी तरह से जरने वाले नहीं है और आप जो है ये सेना अपनी ताकत का इजार करेंगी सेना भाजब कांग्रेस तीनों डर कर गए प्रिंचुए के पिंजरे में बैढ़ गए और पिछे सेर में जरानी की राजनी तिकी जा रही है यह जो अब आप जरना कर दें अभी आगें क्या आपका स्टैप रहेगा अब महारस्तर सरकार को क्या बोलना चाहरे है क्योंकिन है श्रकार का ब्रह्मण वाजी सरकार आज बहुत बढ़ा पोल फोलने वाले थे एक सिंग नाम का आदमी किस तरह से सिज़ों परमोद महाजन का उस्टी हुआ करता था आज बहुत बढ़ी कंपणी का सपाइस जेड का मालिक बन गया और आज वही स्पाइस जेट जो है वो जेट एर्वेस को ले रही है किस तरीके से यह ब्रह्मनवादी सरकार बड़े-बड़े अपने OSD एक मामुली आत्मी OSD इतना बड़ा कैसे बन गया आज हमारी सबा में उसका खुलासा होने वाला था इसलिए यह सारे तमाशे किये जा सब्सक्राइक, परुएं अभी से देखा जा तो पहले पुलिस वालों नहीं बहुत परिशान किया सिधा आके अपने लोगों को रोग दिया गया भार निकलने से खड़ा थो उसके बारे में क्या बताओगे जो पुलिस वाल अभी आजाजी नहीं है, इन्सान की आजाजी नहीं है यही मोधी सरकार्थी जिसके जब मुझे भी दक्ता मारा गया है और बोले के इंडिया की जुडिशरी को बचाओ इस से जादा हिंदुस्तान का नाकामियाँ वजीर आजम कोई हो ही नहीं सकता इतियास में भारत के पहली मरतबा सुप्रीम कोर्ट के जजेस प्रेस के सामने आके कहते हैं कि हम पर दबाव है इस से जादा शर्म की बाट डेमोकरी में हो नहीं सकती यह समयधान डॉक्टर बाबासाब अम्मेट करका दिया हुआ है और उसमें जुडिशरी को जो पावर दिया है वो बाबासाब करने दिये हैं जिसे हम किसी भी आहलत में परदा सब्सक्राइब होना चाहिए इसके लिए सब्सक्राइब करने के लिए शाषन और प्रशाषन की मिली भगत है उनका एक प्लैनिंग है यह प्लैनिंग हमारे समझ में आ गया और उसके कारणी सभी कारेकर यहां जमा हुए अगर उन्होंने तो अटक करना है तो उन्होंने हाथ लगा कि बताईए अटक कीजिए अब हम प्लीस प्रशाषन का निश्यत करते हैं और हम ऐसे पुलीस के अधिकारों से हम डरने वाले नहीं है इसके बारे में क्या बता हुए आपके चैनल के माधियम से यही कहते हैं कि जो डामे बार्शी आज हुई है हमारे औफिस पे और हमारे केंडिड को चीज तरीके से दबाने की कोशिश ये लोग कर रहे हैं अभी मैंने इसा भी सुना कि कुछ कारिया करता को प्लीस वाले खुद लेके एक ठीक है वो इंशाला उस तरीके से लेके भी आएंगे और अगर नहीं लेके आए और हमारे कैंडिड को अगर कोई तकलीफ आई तो वंचित भौजण अगाडी बीवीयम के माइम के सारे कारियागरता मिलके पुलिचोंगी का ख करेंगे जो नाकामी उनकी खोलेंगे जो उन्होंने काम किया है पाथ साल में पिछले जो कॉंग्रेस नहीं बोल पाई जो मैसेज आवाम तके नहीं पहुंचा पाई वह मैसेज आज हमारे दोनों लीडर वहां पहुंचाएंगे मैं इसके लिए भविश्कार करता हूं बीजे करने ला नहीं पाए और वही नाकामिया आज अब प्रकाशा बालसाहिप अंबिट कर लाएंगे और ववेजी साब लाएंगे उनके वही डर से आज हमारे को दबाया जा रहा है लेकिन हम लोग डरने और घबराने वाले लोग को नाम मचलिस नहीं है हमारे लीडर की तरफ स हमारे सदर की तरफ से हमारे को पूरी छूट है और हमको आज जो करना पड़ा आज वह करेंगे और हमारे दोनों लीडर की सभा को कामयाप करेंगे और यह सभा हम लोग सक्सेस करेंगे और किसी के दबाओं में आके हम लोग नहीं बैटके वाले हैं यह इसके खिलाब कि जो भी फुलिस अभी पहार करिये हमको पहार देने जाती है यह लोग को दबाने की कोशिच लर रहे हैं लेकिन हम लोग दबेंगे नहीं हो सकता है कि यह जो भी प्रशासन हमारे उपर कारवाई कर रही है हम इसका चालेंज हाई पोर्ट में सुप्रेम कोर्ट में करेंगे और नहीं पाई लिका में हम लोग जरूर नहीं मांगेंगे यह गलत कर रहे हैं पुलिस के भादनमी सरकार मोधी सरकार यह गलत कर रहे हमक कि अगर किसी के भी उपर यह फायर होगा तो इसका इंतजाम क्या होगा हमें मालूम नहीं है क्योंकि हम लोग सभीधान का पालन करने वाले लोग हैं आप हमें उकसाने की कोशिश मत करो हम आप हमें भरकाने की कोशिश मत करो हम शांती रखने वाले शांती पर अमल करने वाले हम लोग है हम रिक्वेस्ट करते हैं प्रशासन और पुलीस को भी रिक्वेस्ट करते हैं कि हम लोग जो हमारी सवाय हमें होने दो और इसी के वे उपर यह पायर मन करो अगर